हेलो एवरीवन, तो आज day 17 रहने वाला है जो कि JKP Constable की MCQ series start की थी। तो इससे पहले हमने जो है क्वेश्चन नंबर 370 तक करे थे, तो आज हम 371 से करने वाले हैं। तो स्टार्ट करने से सबसे पहले मैं बना, बताना चाहता हूँ कि कमेंट सेक्शन में नंबर दिया गया है, कंटेक्ट नंबर दिया गया है। अगर आपने ऑफलाइन बैच ज्वाइन करना है तो कंटेक्ट कर सकते हैं उस नंबर पर। बाकी Aks Application पे भी जो है कोर्सेज चल रहे हैं, तो आप वहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 371 से। तो क्वेश्चन क्या है 371, who led the revolt of 1857 in the city of Kanpur. तो कानपुर सिटी में किसने जो है रिवॉल्ट चलाया था, कौन लीडर थे? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, तांतिया तोप, बहादुर शाह जफ़र, नाना साहिब, रानी लक्ष्मीबाई। तो इसका राइट आंसर जो होगा Nana Sahib is the correct answer, जिसने जो है कानपुर में वार को लेड करा था, ठीक है, वार को चलाए थे, जो कि इंडियन लीडर थे। तो Nana Sahib is the correct answer. Bahadur Shah Zafar की बात करते हैं, बहादुर शाह टू जो है वो जो है कहाँ, बहादुर शाह टू ने जो है कहाँ पे रिवाल्ट चलाया था? तो उसने जो है दिल्ली में रिवाल्ट चलाया था, यहाँ ये भी आपको याद रखना है। तो और तांतिया तोप एंड लक्ष्मीबाई की बात करते हैं, इन दोनों जो कहाँ कहाँ पे रिवाल्ट चलाया था, झांसी एंड ग्वालियर में, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 372 की बात करते हैं, who was the first women president of Indian National Congress. INC की फॉर्मेशन 1885 में हुई थी और पहली वुमेन प्रेसिडेंट कौन रही इंडियन नेशनल कांग्रेस के? तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, सरोजिनी नायडू, इंदिरा गांधी, विजय लक्ष्मी एंड एनी बेसेंट। तो ये वाज the first women की बात कर रहा है, इंडियन वुमेन की बात नहीं कर रहा है, पूरे होल की बात कर रहा है। तो ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका राइट आंसर जो होगा Annie Besant is the correct answer. तो पहली वुमेन जो है कांग्रेस की प्रेसिडेंट बनी थी यह है एनी बेसेंट। तो अगर आपसे इंडियन वुमेन पूछा जाएगा तो उसका जो राइट आंसर होगा वो सरोजिनी नायडू होगा, लेकिन यहाँ पर जो है फर्स्ट वुमेन पूछा गया है तो आंसर क्या होगा, Annie Besant is the correct answer. Question number 373 की बात करते हैं, who was the first Indian women awarded with Bharat Ratna. पहली वुमेन जिसको जो है इंडियन वुमेन को भारत रत्न अवार्ड दिया गया था, तो वो कौन थी? आपके सामने चार ऑप्शन है, Mother Teresa, Sarojini Naidu, Indira Gandhi, M S Subbulakshmi. तो इसका जो राइट आंसर होगा Indira Gandhi is the correct answer. तो पहली वुमेन जो कि इंदिरा गांधी बनी थी जिसको जो है भारत रत्न दिया गया था, तो ये कब दिया गया था, ये डेट भी आपको याद रखनी है, 1971 में जो है इसको भारत रत्न दिया गया था, जो कि इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड रहता है, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए भारत रत्न के बारे में। क्वेश्चन नंबर 374 की बात करते हैं, The first country that won the first football, जो फीफा वर्ल्ड कप है पहला किसने जीता था, पहली कंट्री कौन बनी थी जिसने जो है फुटबॉल वर्ल्ड कप जीता था? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, Brazil, Argentina, Uruguay and Italy. तो इसका जो राइट आंसर है Uruguay is the correct answer. तो यूरुग्वे ने जो है पहला फर्स्ट पहला फुटबॉल जीता था, पहला फुटबॉल फीफा वर्ल्ड कप जीता था। और कब जीता था इन्होंने? ये 1930 में हुआ था, ठीक है। तो और ये कहाँ पे जीता था? ये यूरुग्वे में ही जीता था, अगेंस्ट अर्जेंटीना के अगेंस्ट, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रखना है। और अभी रिसेंटली जो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में हुआ था तो वो किसने जीता था? वो अर्जेंटीना ने जीता था। और अब कब होगा world cup, FIFA world cup? 2026 में होगा। कहाँ पे, कौन होस्ट कौन है, कौन कराएगा होस्ट? वो है यूएसए, मैक्सिको, ठीक है, यूएसए, मैक्सिको एंड कनाडा। ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 375 की बात करते हैं। Who is known as the missile man of India for his contribution to India's missile and space programme. तो मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसको बोला जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, doctor Vikram Sarabhai, doctor APJ Abdul Kalam, Homi J Bhabha and Ratan Tata. तो इसका राइट आंसर जो होगा doctor APJ Abdul Kalam is the correct answer. तो मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसको बोला जाता है? वो है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। इतना आपको याद होना चाहिए। रतन टाटा जी की बात करते हैं तो इनकी अभी अभी जो है डेथ हुई है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, रतन डी टाटा जी जो थे वो इंडस्ट्रियलिस्ट थे। कौन थे? इंडस्ट्रियलिस्ट, ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। और जो है इनको जो है अवार्ड वगैरह भी दिए हैं, वो भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 376 की बात करते हैं। Which of the following cities is famous for the Taj Mahal, one of the seven wonders of the world. तो सिंपल की बात करें तो डायरेक्ट पूछा गया है कि ताजमहल किस सिटी में है, तो इसका जो राइट आंसर होगा Agra is the correct answer. तो जो ताजमहल है ये आगरा में है। किसने बनवाया था? ये शाहजहां ने बनवाया था, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, जो कि मुगल के रूलर थे। क्वेश्चन नंबर 377 की बात करते हैं। Which of the following author wrote the book the discovery of India. जो डिस्कवरी ऑफ इंडिया बुक है इसके ऑथर कौन है? तो ऑप्शन आपके सामने है जवाहरलाल नेहरू, आर के नारायण, खुशवंत सिंह, सलमान रुश्दी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा Jawaharlal Nehru is the correct answer. तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया की जो बुक है ये ऑथर कौन है इसके? Jawaharlal Nehru is the correct answer. और इसकी अदर बुक जो है वो ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री भी है, ये भी आपको याद रखना है। जवाहरलाल नेहरू की अदर बुक जो है वो है ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 378 की बात करते हैं, which of the following is a classical language of India. तो इनमें से क्लासिकल लैंग्वेज कौन है इंडिया की? तो आपको पहले इतना पता होना चाहिए कि क्लासिकल लैंग्वेज कितनी है। तो क्लासिकल लैंग्वेज टोटल 6 है। कितनी है? 6 लैंग्वेज क्लासिकल लैंग्वेज है। तो इनमें से कौन सी है? तो क्लासिकल लैंग्वेज जो है वो तमिल है। कौन सी है? Tamil is the correct answer. और वो 6 कौन कौन सी है मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। एम ओ एस टी आपने मोस्ट याद रखना है। क्या रखना है? मोस्ट। और ब्रैकेट में आपने टी के याद रखना है। ये 6 जो है क्लासिकल लैंग्वेज इंडिया की। एम से क्या बनता है? M means Malayalam, Odia, Sanskrit, Tamil, Telugu and Kannada. ठीक है, ये 6 लैंग्वेज जो है क्लासिकल लैंग्वेजेस कंसिडर करी जाती है। तो तमिल जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 379 की बात करते हैं, what is the capital of Israel. तो इसराइल की कैपिटल पूछी गई है, तो आपके सामने 4 ऑप्शन हैं। तो इसका राइट आंसर जो होगा Jerusalem is the correct answer. तो कैपिटल क्या है इसराइल की? जेरूसलम। तो अगर आपसे करेंसी पूछा जाएगा कि करेंसी क्या है इसराइल की, तो वह है न्यू शेकल। क्या है? न्यू शेकल जो है करेंसी जो है इसराइल की है। इतना हो गया। क्वेश्चन नंबर 380 की बात करते हैं, what is the primary purpose of the United Nation. जो यूनाइटेड नेशन है इसका प्राइमरी पर्पस क्या है? तो यूनाइटेड नेशन की फॉर्मेशन कब हुई थी? 1945 में हुई थी। तो आपके सामने 4 ऑप्शन है, इसका पर्पस क्या है? ए ऑप्शन है टू प्रमोट ग्लोबल ट्रेड, क्या ये ग्लोबल ट्रेड प्रमोट करता है? To maintain international peace and security, क्या ये पीस मेंटेन करता है पूरे इंटरनेशनल में? तो to regulate international sport, none of the above. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा to maintain international peace security, इसी के लिए बनाया गया है यूनाइटेड नेशन। तो इसका राइट आंसर जो होगा option number 2 is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 381 की बात करते हैं, what does ASEAN stand for. तो एशियन की फुल फॉर्म डायरेक्ट पूछी गई है। आपके सामने 4 ऑप्शन है, association of South East Asian Nations, alliance of South Asian economics, alliance of South East Asian Nations, none of the above. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा association of South East Asian Nation is the correct answer. ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक है, टोटल कंट्रीज अगर आपसे पूछा जाएगा कि एशियन में टोटल कंट्रीज कितनी है, तो टोटल कंट्रीज जो है 10 कंट्रीज जो है एशियन में है। कितनी कंट्रीज है? 10 कंट्रीज जो है एशियन में है, लेकिन इंडिया इसमें नहीं है। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 382 की बात करते हैं, how many medal did India win at the Paris 2024 summer Olympic. जो 2024 समर ओलंपिक हुआ पेरिस ओलंपिक, उसमें इंडिया ने कितने मेडल लिए? तो ऑप्शन आपके सामने है 5, 6, 8, 10। तो इसका जो राइट आंसर होगा 6 is the correct answer. तो टोटल मेडल जो है इंडिया ने 6 मेडल लिए, तो उसमें से कि सिल्वर एक लिया, एक सिल्वर आया जो किसने लिया?
जो नीरज चोपड़ा ने लिया, ठीक है। तो नीरज चोपड़ा किस गेम से रिलेटेड है, तो आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताना कि किस गेम से रिलेटेड है नीरज चोपड़ा। और बाकी जो फाइव ब्रॉन्ज मेडल लिए वो भी अदर प्लेयर्स ने लिए। टोटल मेडल कितने लिए इंडिया ने, तो टोटल मेडल सिक्स लिए। और पोजीशन क्या थी इंडिया की इस बार, तो सेवेंटी वन पोजीशन पे थी इंडिया, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो नीरज चोपड़ा किस गेम से रिलेटेड है ये आप कमेंट सेक्शन में बताना। क्वेश्चन नंबर 383 की बात करते हैं, which part of the Indian constitution deals with fundamental right. तो कौन सा पार्ट जो है फंडामेंटल राइट से डील करता है, तो ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर जो होगा part three is the correct answer, जिसमें जो है फंडामेंटल राइट्स आते हैं। पार्ट टू की बात करते हैं, इसमें क्या आता है, सिटीजनशिप, क्या आता है सिटीजनशिप। पार्ट फोर की बात करते हैं, डीपीएसपी इसमें आता है, क्या आता है DPSP, director principle, directive principle of state policies. Part five की बात करते हैं, इसमें क्या आता है द यूनियन, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 384 की बात करते हैं, which river of India is called Vriddha Ganga और दक्षिणी गंगा। कौन सा रिवर जिसको वृद्ध गंगा या दक्षिणी गंगा बोला जाता है, आपके सामने चार ऑप्शन है, महानदी, कृष्णा, गोदावरी एंड कावेरी। तो इसका जो राइट आंसर होगा Godavari is the correct answer. तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि किस रिवर को जो है वृद्ध गंगा या दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है, तो Godavari is the correct answer. Question number 385 की बात करते हैं, which of the following is the largest continent in the world by area. तो लार्जेस्ट कंटिनेंट कौन सा है वर्ल्ड में बाय एरिया पूछा गया है, तो आपके सामने चार ऑप्शन है, Africa, Europe, Asia and South America. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा Asia is the correct answer. Asia जो है लार्जेस्ट कंटिनेंट है वर्ल्ड में बाय एरिया, तो आपको ये जो है याद रखना है। एशिया जो है फर्स्ट नंबर पे आता है, एशिया लार्जेस्ट है। उसके बाद बात करते हैं अफ्रीका, क्या आता है एशिया, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका, फिर आता है साउथ अमेरिका, फिर आता है यूरोप, फिर आता है अंटार्कटिका और उसके बाद आता है ऑस्ट्रेलिया जो है स्मॉलेस्ट कंटिनेंट। लार्जेस्ट अगर आपसे पूछा जाएगा वो है एशिया, स्मॉलेस्ट अगर एरिया वाइज से आपसे पूछा जाएगा तो वो है ऑस्ट्रेलिया, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 386 की बात करते हैं, in which year was the legislative assembly of Jammu and Kashmir called Praja Sabha establish. तो किस साल में जो है लेजिस्लेटिव असेंबली एस्टेब्लिश करा था जिसको प्रजा सभा बोला जाता था, तो आपके सामने चार ऑप्शन है, 1928, 1930, 1932, 1934। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा 1934 is the correct answer. ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बेस बनाए पे बनाए गए हैं और हर टॉपिक से क्वेश्चन जो है पूछा गया है, ठीक है। तो बहुत हेल्प हो जाएगी आपको यहाँ से, तो आप जो है प्रैक्टिस करते रहना।
क्वेश्चन नंबर 387 की बात करते हैं, what does the abbreviation SOG stand for in the context of the Jammu and Kashmir police. तो एसओजी की फुल फॉर्म पूछी गई है यहाँ पर, यहाँ पे। तो option A special officer officer group, option B की बात करते हैं special operation group, security operation guard and state officer guard. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा एसओजी के, एसओजी का special operation group is the right answer, ठीक है। एसओजी की फुल फॉर्म आपसे पूछी जाएगी तो आपको क्या बताना है, special operation group is the correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 388 की बात करते हैं, who is the first Kashmiri women to become the national kayaking and canoeing coach of India. तो पहली कश्मीरी वुमेन जो कि कायाकिंग जो स्पोर्ट होता है वो वाटर स्पोर्ट रिलेटेड होता है ये कायाकिंग एंड कैनोइंग, तो इंडिया की कोच बनी थी। तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, नुसरत अख्तर, शबनम जान, बिल्किस मीर या रिफत अब्दुल्ला। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा Bilkis Mir is the correct answer, जो कि पहली वुमेन कोच बनी थी किस किस गेम की, नेशनल कायाकिंग एंड कैनोइंग की, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 389 की बात करते हैं, Kashmir region of Jammu and Kashmir है विच टाइप्स ऑफ क्लाइमेट। तो कश्मीर रीजन का जो है क्लाइमेट पूछा गया है, तो ऑप्शन आपके सामने है, ध्यान से पढ़ना option. Option number A cold and arid zone, arid zone, mid to high altitude intermediate zone, low altitude sub tropical zone, mid to high altitude temperate zone. तो आपको टेम्परेट से याद रखना है, जो टेम्परेट जोन है जम्मू कश्मीर में, इसका राइट आंसर जो होगा option number D is the correct answer, mid to high altitude temperate zone, ठीक है। कौन सा टाइप क्लाइमेट रहता है जम्मू कश्मीर कश्मीर में, कश्मीर रीजन में, mid to high altitude temperate zone, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 390 की बात करते हैं, Chenani hydro power project is located on which river. जो चिनैनी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है ये किस रिवर पे है? आपके सामने ऑप्शन है Chenab river, Jhelum river, Tawi river and Indus river. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा Tawi river is the correct answer. जो चिनैनी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है ये किस रिवर पे है? ये तवी रिवर पे है। इसका जो है Tawi river is the correct answer. बाकी चिनाब रिवर की बात करते हैं तो इस पे कौन कौन से प्रोजेक्ट है, तो डूल हस्ती, डूल हस्ती की बात करते हैं हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। सलाल की बात करते हैं, ये इस पे है। सलाल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है चिनाब रिवर पे। ये सलाल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कहाँ पे है? ये जो है रियासी में है। रेटल की बात करते हैं, रेटल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट ये भी जो है चिनाब रिवर पे है। इतना आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। कहीं से भी जो क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन नंबर 391 की बात करते हैं, Rajparian wild life sanctuary is also known as, जो राजपरियन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसको दूसरा नाम क्या बोला जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, Baltal wildlife sanctuary, Daksum wildlife sanctuary, Ramnagar wildlife sanctuary and Jasrota wildlife sanctuary. तो इसका जो राइट आंसर होगा राजपरियन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। सबसे पहले आपको इतना पता होना चाहिए है कहाँ पे, ये अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में है। कहाँ पे है? अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में, कश्मीर में। तो इसका राइट आंसर जो होगा option number B is the correct answer, Dachsugam wildlife sanctuary is the correct answer, ठीक है। रामनगर की बात करते हैं, ये कहाँ पे है? जम्मू में है। और जसरोटा कहाँ पे है? कठुआ में है। इतना ही आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 392 की बात करते हैं, who constructed Jama Masjid in Kashmir in nineteen in thirteen ninety four B C. तो जामा जामा मस्जिद कश्मीर की है, ये किसने कंस्ट्रक्ट करवाई थी? तो इस आपके सामने चार ऑप्शन है, मीर मोहम्मद हमदानी, सुल्तान सिकंदर, शाहजहां एंड अदी राय। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा Sultan Sikandar is the correct answer, ठीक है। तो किसने जामा मस्जिद बनाई थी? तो इस सुल्तान सिकंदर इसका जो है राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर three hundred ninety three की बात करते हैं, when did Maharaja Gulab Singh the Dogra ruler of Jammu annex the Kishtwar region. तो जो महाराजा गुलाब सिंह डोगरा रूलर हैं, इसने जो है किश्तवाड़ को कब एनेक्स करा था, ठीक है, ये आपको यहाँ रखना है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, 1721 AD, 1790 AD, eighteen eighty twenty one AD and 1845 AD। तो कब एनेक्स्ड करा था कश्मीर किश्तवाड़ को किसने? गुलाब सिंह ने। तो इसका जो राइट आंसर होगा 1821 is the correct answer, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो किश्तवाड़ को एनेक्स्ड कब करा था? 1821 को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 394 की बात करते हैं, who was the first independent Muslim ruler of Kashmir and founder of the Shahmir dynasty. तो सिंपल बात करेंगे तो डायरेक्ट पूछा गया है कि शाहमीर डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, अगर आपको पता होगा कि शाहमीर का नाम क्या था, रियल नेम क्या था उसका, तो आप जो है इसका आंसर दे सकते हैं। Option number A Sikandar Shahmir, Alauddin Shahmir, Shamsuddin Shahmir या सुल्तान जमशीद। तो इसका राइट आंसर जो होगा Shamsuddin Shahmir is the correct answer. तो फाउंडर जो शाहमीर डायनेस्टी के रहे थे, तो सबसे पहले शमसुद्दीन शाहमीर फाउंडर रहे थे, ठीक है। शाहमीर का नाम ही जो है शमसुद्दीन था। क्वेश्चन नंबर 395 की बात करते हैं, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है। Which famous personality of Jammu and Kashmir was known as Sher Kashmir. तो कौन सी फेमस पर्सनैलिटी है जम्मू कश्मीर की जिसको जो है शेर कश्मीर के नाम से जाना जाता है? तो आपके सामने ऑप्शन है हरि सिंह, बख्शी गुलाम मोहम्मद, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, गुलाम मोहम्मद अब्दुल्ला। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा Sheikh Mohammad Abdullah is the correct answer, तो जिसको शेर कश्मीर से जाना जाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो आज के लिए इतना सेशन था, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, 396 से हम कवर करेंगे, ठीक है, थैंक यू.